हेलो फ्रेंड्स आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक बेहद ही कमाल मशीन जिससे आप बिना हाथ लगाए बिना हाथ गंदे किये बहुत ही अच्छी रोटियां बना सकते हैं जी हाँ दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए है रोटी मैटिक, एक ऐसी आटोमैटिक मशीन जिसके अंदर आटा, पानी और ओइल रखने के बाद में वो मशीन सारा प्रोसेस खुद बखुद करती है, जैसे कि आप स्क्रीन पर डबे देख सकते हैं, एक डबे में आटा भरना है, उसके अंदर maximum capacity बता दी गई है, कि उससे ज्यादा आटा ना भरे, अब इस डबे को हमें स्क्रीन पर दिये हुए, जिस तरह से मशीन में इंडिकेटर दिया हुआ है, बिलकुल उसी तरीके से डबे को उसके अंदर fix कर देना है, दूसरे डबे में हमने oil भर कर डा डाल दिया है, अब हम देखते हैं कि ये मशीन कैसे बड़े आसानी से जल्दी हमें अच्छी रोटियां बना कर automatic तरीके से देती हैं, ये जो आप देख रहे हैं, ये आटा गुनने वाला हिस्सा है, ये power input है और ये है इसका plug source, power supply connect करने के बाद में 5 सेकंड रुक कर आपको इस मशीन को on कर देना है, उसके बाद में यहाँ पे आपको आटा सेलेक्ट करना है, जिसमें आप घरेलू आटा भी डाल सकते हैं, उसके बाद में आपको रोटी की थिकनेस सेलेक्ट करनी है, उसके बाद में सेलेक्ट करना है क पूटी कितनी ज्यादा आपको पकी हुई चाहिए आपको औल सिलेक्ट करना है और उसके बाद मैं आपको सिलेक्ट करनी है चपातियों की क्वन्टिटी कितनी चपातियां बनाना चाहते हैं उसके बाद में इस मशीन को स्टार्ट कर दीजिए पहले तो 6 मिनिट ये वामिंग अप टाइम है यानि कि इसका तवा गरम होता है उसके बाद में ये अपने आप उपर दिये हुए डबे में से आटा लेना शुरू कर देगा और उस आटे को गून करके उसका बॉल बना देगा अब आप देख सकते हैं कि इसके अंदर कैसे उसने आटोमेटिक आटे के बॉल को अपनी सही जगा पर लाकर उसको प्रेस करके अच्छी चपाती बना दी है एकदम गोल चपाती इसमें आपको मिलेगी और उसके बाद में उसको अच्छी तरीके से रोस्ट करने के बाद में पकाने के बाद में आपको हाईजीनिक और एकदम बहतरीन कॉलिटी के चपातीयां मिलेगी इसके अंदर एक बार में मशीन स्टार्ट करने के बाद आपको 10 रोटियां फास्ट फास्ट मिल जाती है उसके बाद में आपको दूसरे 10 रोटियों के लिए दूसरा आटा डालना पड़ेगा और फिर से मशीन को स्टार्ट करना पड़ेगा अगर आप चाहते हैं कि आपकी रोटियां और नरम हो जाए तो इसको एक कपड़े में 2 मिनिट तक बांद के रखिए उसके बाद में ये रोटियां और भी ज्यादा नरम हो जाएंगी और अगर आप इसको लंच के लिए पैक करना चाहते हैं तो आप इस तरीके से इसको अलुमीनियम फॉयल में बटर पिपर के अंदर पैक कर सकते हैं ताकि चपाती की जो नर्मी है जो ताजापन है वो बना रहे और उसके बाद में इसको पावर आफ करके इस मशीन को रख दीजिए इसके अंदर एक फीड़बैक चैनल भी है जिसमें आप मशीन का फीड़बैक दे सकते हैं कि आपको चपातीया कैसी लगी इसको ओपरेट करना बहुत ही आसान है इस मशीन की मदद से एक बच्चा भी रोटियां बना सकता है इसके अंदर जो आटा कंटेनर है उसमें आप आटा भरा हुआ भी रख सकते हैं कि नेक्स टाइम जब आओ तो आप डायरेक्ट मशीन आउन करकर रोटियां बना लो ये एक मैजिक मॉडल है जिसकी मदद से आप रोटियां बहुत ही जल्दी बना सकते हैं और आपके दूसरे एफिशेंट काप आप बड़े आसानी से कर सकते हैं इसको क्लीन करना बहुत ही आसान है जैसे कि आपने वीडियो में देखा ये मशीन मार्किट में बहुत यूस की जा रही है और दुनिया भर में इस प्रोटिय को बहुत पसंद किया जा रहा है अगर आप शादी शुदा हैं लेकिन हस्बेंड और वाइफ दोनों वरकिंग हैं तो आप ये मशीन खरीद करके अपने घर का काम बहुत ही आसान कर सकते हैं या फिर आप बैचलर हैं और मेड के हाथ की चपातियां खाकर तंग आ चुके हैं तो आप इस मशीन को खरीद करके हाईजीनिक और अच्छी चपातियां बना कर खा सकते हैं जिसमें आप को बिलकुल भी महनत करनी ना पड़े आप settings को change करके हर बार अलग-अलग तरीके की चपाती भी बना सकते हैं आपके need के हिसाब से इस machine से आप रोटी भी बना सकते हैं और पूरी भी बना सकते हैं इस machine की quality पे तो आपको कोई शक नहीं करना चाहिए क्यूंकि ये एक latest technology का model है जो आज की दुनिया में technology को बड़ावा देता है जैसी की हम जाते हैं के आज कल कोई भी product fully automatic आपको खाना बना कर नहीं देगा लेकिन ये एक लौती शायद ऐसी machine है जो fully automatic तरीके से आटा गूनने से लेकर के रोटियां बनाने और उसको सेकने तक का काम पूरा खुद कर दी है और रोटियां भी बनाती है एकदम world class quality की आप ज़रूर इस machine से बनीवी रोटी एक बार खाना चाहेंगे अगर आप अपना समय बचाना चाहते हैं और अगर आप अच्छी रोटियां नहीं खा पाते क्यूंकि आप अपने घर से दूर हैं या फिर आप कहीं बाहर जॉब करते हैं तो मेरे खयाल से आपको अभी इस machine को order कर देना चाहिए description में हमने link दे दी है उस link पर click करके आप इस खुबसूरत नए technology की machine को अपना बना सकते हैं अब अगर बात की जाए इस machine के design के बारे में तो ये machine जितना quality में अच्छा काम करती है उतना ही खुबसूरत इसका design है बहुत ही easy to wash system है इसको निकालना और वापस से adjust करके इसके अंदर इसके parts को बिठाना बहुत ही आसान है जिसे घर की ladies भी operate आसानी से कर सकती हैं और आप भी तो अभी जाए लिंक पर और इस machine को order करें दोस्तों अगर आपको आज के जानकारी अच्छी लगी तो इस वीडियो को like कीजिए हमारे चैनल को subscribe कीजिए इस वीडियो को share कीजिए धन्यवाद